Hello welcome to Well Played Sports. तो आज हम लोग बात करें कि क्या Mohun Bagan AFC ACL two में खेलने वाली है, उससे रिलेटेड भाई मुझे एक अपडेट मिल गया है, मैं उसके बारे में आज बात करूंगा और साथ ही साथ भाई नूनो रेस के बारे में थोड़ा सा बात किया जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले बात किया जाए भाई कि ACL 2 में क्या मोहन बागान खेलने वाली है, तो देखिए अभी अभी AFC ने क्या किया, एक फिक्सर निकाला है जिसमें मोहन बागान के सामने लिखा है विड्रॉ, और मोहन बागान के जितने भी फिक्सर थे उसको हटा दिया है, उसमें दिखा नहीं रहा है कि मोहन बागान का कहीं फिक्सर है। और मोहन बागान का फिक्सर था आपका 23 अक्टूबर को अल वखरा के अगेंस्ट, उसको भी हटा दिया गया है। तो एक तरीके से AFC की तरफ से ये साफ हो चुका है कि अब मोहन बागान को बाहर कर दिया गया है ACL 2 से। अब यहाँ पे बात यह है ना कि आपके AIFF को अप्रोच करना चाहिए था AFC को, लेकिन AIFF अभी तक एक स्टेटमेंट भी जारी नहीं किया। ये सारे जो अपडेट्स मैं दे रहा हूँ भाई खेल नाव पे आशीष नेगी ने बताया, तो भाई समझ जाइए लगभग कंफर्म अपडेट है। AIFF ने AFC को अप्रोच तक नहीं किया, अभी तक एक स्टेटमेंट भी जारी नहीं किया है भाई। तो मोहन बागान बिल्कुल अकेले पड़ गए। मोहन बागान तब भी कोशिश की कि वो अपने लेवल पे अप्रोच करे AFC को, हालांकि AFC के रूल्स के हिसाब से आप उनको ऐसे मेल करके अप्रोच नहीं कर सकते हो, लेकिन मोहन बागान तब भी एक लेटर लिखी और मेल करके अप्रोच की कि उनको ये प्रॉब्लम हुई जिसकी वजह से वो नहीं जा पाए, लेकिन AFC ने उसको नज़रअंदाज कर दिया और मोहन बागान को विड्रॉ कर दिया या फिर कहा जा सकता है कि बाहर कर दिया ACL 2 से। और अब देखिए मोहन बागान कर क्या सकती है, मोहन बागान CAS में जा सकती है, लेकिन अगर CAS में जाएगी तो क्या CAS में 2 दिन में फैसला आ जाएगा? वो तो आने वाला नहीं है। और मोहन बागान का मैच है अल वखरा के अगेंस्ट 23 अक्टूबर को, उसके बाद से नवंबर में ही आपका एक और मैच है, तो ये कैसे होगा? तो भाई ये सीधा सीधे सीधी सीधी चीज़ है ना कि CS में अगर मोहन बागान चली भी जाएगी और वहाँ पे हो सकता है कि 6 महीने या 1 साल में केस लड़ने के बाद मोहन बागान जीत भी जाए, लेकिन इस सीजन तो भाई आपको मोहन बागान नहीं दिखने वाली है ACL 2 में, क्योंकि केस लड़ने में ही उतना टाइम चला जाएगा और जब तक जीत के आएगी तब तक आपका सीजन खत्म हो जाएगा। हो सकता है केस जीतने की वजह से मोहन बागान के ऊपर फाइन ना लगे और मोहन बागान के ऊपर एक सीजन का बैन ना लगे, वहाँ पे मोहन बागान की जीत हो सकती है, लेकिन इस सीजन खेलने का सपना मोहन बागान का खत्म हो चुका है ACL 2 में। अब हम लोग को मोहन बागान AFC की इस सीजन के कॉम्पिटिशन में नहीं दिखने वाले। तो अब इस सीजन तो नहीं दिखने वाली, तो नूनो रेस का क्या होगा? क्योंकि नूनो रेस को तो लगभग इसी ने देख के साइन किया गया था कि वो आपकी ACL 2 में खेलेंगे और अगर अच्छा खेलेंगे तो विंटर ट्रांसफर विंडो में किसी खराब खेल रहे हुए प्लेयर की जगह पे उनको रजिस्टर कर लिया जाएगा। तो इस सीजन क्या होगा उनका? तो अब भाई देखिए ये मेरा ओपिनियन है कि मोहन बागान को क्या करना चाहिए। मोहन बागान को क्या करना चाहिए कि भाई आप सभी प्लेयर को इवेल्यूएट करना चाहिए जितने फॉरेन प्लेयर हैं, और उनको देखना चाहिए कि कौन सा प्लेयर से आप नूनो रेस को रिप्लेस कर सकते हैं, हाँ, या फिर नूनो रेस को आप कहीं लोन डील पे भेज। अगर आपको लगे कि नूनो रेस आपकी जो फॉरेन स्क्वाड है उसमें से किसी प्लेयर से बेस्ट है तो नूनो रेस को जनवरी ट्रांसफर विंडो में रजिस्टर कर लीजिए और उस प्लेयर को किसी और जगह लोन पे भेज दीजिए, या फिर आप नूनो रेस को ही लोन डील पे कहीं भेज दीजिए, जैसे हैदराबाद, वहाँ पे उनको प्लेयर की ज़रूरत है, आप वहाँ पे लोन डील पे भेज सकते हो उनको, या फिर आप किसी और टीम में भेज दो जहाँ पे उस प्लेयर की ज़रूरत होगी तो आप वहाँ पे भेज सकते हो। इससे क्या होगा कि प्लेयर कम से कम आधा सीजन खेलेगा, उसके फिटनेस वगैरह में कोई भी कमी नहीं होगी। तो वो चीज़ आप कर सकते हो भाई। और लेकिन एक चीज़ मैं ये भी बता दूँ भाई कि जो ये मैनेजमेंट है ना, ये एटीके में भी थी और एटीके में ना जॉन जॉनसन एक सेंटर बैक पोजीशन के प्लेयर थे, उनको वो पूरा सीजन अनरजिस्टर करके रखी हुई थी। टीम के साथ वो रहते थे, ट्रैवल करते थे, ट्रेनिंग करते थे, लेकिन टीम में रजिस्टर नहीं रह पाते थे क्योंकि एक्स्ट्रा प्लेयर थे, उनके साथ डील था, तो उनको म्यूचुअली टर्मिनेट भी नहीं किया और उन्होंने भी डिमांड नहीं की म्यूचुअली टर्मिनेट करने का, तो इसीलिए उनका कॉन्ट्रैक्ट मोहन बागान मोहन बागान कह रहा हूँ उस टाइम एटीके के साथ था। और उसके बाद से जब सीजन का एंड आया और प्लेयर्स वगैरह इंजर्ड हुए, तब जाके जॉन जॉनसन को दो तीन मैचेस खेलने का मौका मिला। तो ये जो मैनेजमेंट, जो एटीके की मैनेजमेंट अब मोहन बागान की मैनेजमेंट बन चुकी है, वो मैनेजमेंट भाई एक्स्ट्रा प्लेयर्स को साइन करनी थी और उनको फ़र्क नहीं पड़ता है एक्स्ट्रा प्लेयर को पैसे देने पे, वो पहले भी ऐसा कर चुके हैं। तो देखने वाली बात होगी कि क्या यहाँ पर भी नूनो रईस के साथ ऐसा ही होने वाला है। तो आपका क्या ओपिनियन है भाई, हमें वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।